औरंग जेब ने गुरु तेक बहादुर जी को इतनी बेरहमी से क्यों शहीद किया। क्या गुरु जी के पास शहीद होना ही आखरी विकल्प था। कौन थे वे लोग जो गुरु जी को शहीद होता देखना चाहते थी। गुरु जी की शहादत के बाद ऐसा क्या हुआ जिसने पूरी दुनिया को ही हिला कर रख दिया। आज हम इस वीडियो में आपको इन सभी स्वालों के जवाब देंगे। जब बाशा ओरंग जेब दिल्ली का राजा बना तो 1661 में उसने ये ऐलान जारी कर दिया कि पूरे हिंदुस्तान में जितने भी मंदिर हैं उन पर ताले लगा दिये जाए। बहाना ये बनाया कि मंदिरों की इमारते बहुत पुरानी हो चुकी है। चाहे वो अयोध्या का मंदिर हो या सोमनाग का। हिंदु में भी तब इतनी शक्ती नहीं थी कि वे मुगल बाश्या के आगे इस बात का विरोध कर सके। जब कई सालों तक मंदिरों के ताले लगे रहे तब औरख जेब ने महसूस किया कि हिंदु अपने धरम के लिए जागरूप नहीं है। नहीं उन्होंने किसी प्रकार का विरोध किया। उनमें अपना हक मांगने की शक्ती नहीं रही। यह बात भी विचार करने योगी है कि जो कौम अपना अधिकार मांगने से डर जाती है वे धीरे धीरे अपना अस्तित्र भी आखिर एक ना एक दिन गवा वैठती है। अगर हम सिख धर्म की ओर देखें तो बहुत कम समय में सिख धर्म का विस्तार बड़ी तेजी के साथ हुआ है। पूरी दुनिया में फैल गई। अब हम बात करते हैं औरंग जेब की। औरंग जेब ने 1674 में हिंदू के मंदिर तोड़ कर मस्जिदे बनवाने का आदेश चारी किया। कहा जाता है कि बड़े कम समय में मस्जिदे बनवाने के बाद उसने हुकम दिया कि हिंदू को पैसों का लालच देकर मुसल्मान बना दिया जाए। अगर वो यह स्विकार ना करे तो जबर दस्ती उन्हें ऐसा करने पर मजबूर किया जाए। इस तरह जोर जबर से हिंदूओं को मुसलिम बनाया जाने लगा। बादशा ओरंग जेब बड़ा स्वार्थी और जालिम था। असल में वो सारे हिंदूओं को मुसल्मान बनाना चाहता था। जित्र तीर स्थानों के बड़े-बड़े ब्रामनों को मुसल्मानी मजभब धारन करने के लिए मजबूर करे। उसके काजियों ने उसे मश्वरा दिया कि कश्मीर के पंडित बड़े सम्मान निये समझे जाती है। अगर इनको मुसल्मान बना दिया जाए तो सारे प्रव्स्तान के हिंदू अपने आप ही मुसल्मान बन जाएंगी। औरंग जेब को अपने सेवादारों और काजियों की सलाबडी पसंद आए। उसने आदेश दिया कि कश्मीर के पंडितों को मुसल्मान धर्म अपनाने के लिए सक्ति की जाए। कश्मीरियों के घर और जायदा जब्त कर ली जाए। उन्हें भ्यानक सजाएं दी जाए। जब कश्मीरी पंडितों पर अत्यांत जुलम होने लगे तो उन्होंने कश्मीर के सूवेदार से छे महिने की मोहलत मागी। उन्होंने कहा कि वे इस समय के अंदर या तो वो मुसल् वो भूगतने के लिए तैयार हो जाएंगे पंडितों की या बात सुनकर जब सूबे के हाकिम ने छे महिने की मोहलत दे दी तो कश्मीर के परमुख पंडित एकठे होकर अमरनाथ के परसिद मंदिर में शिव जी के आगे गिंती करने लगी मंदिर में पहुँचकर पंडितों ने मर्यादा नुसार पूजा पाठ करवाई और शिव जी के आगे सहायता के लिए प्राक्नाई की पर शिव जी ने उनकी सहायता ना की मोत उनको सामने खड़ी नजर आ रही थी उस समय कश्मीरी पंडितों का एक मुखी पंडित कृपा राम था उसने सारे ब्रामनों को ये सला दी कि इस मुश्किल घड़ी में अगर किसी महापुरश की या किसी पहुचे हुए संत की सहायता ली जाए तभी हम बच सकते हैं और उसने सब को संबोधित करते हुए कहा कि देखा जाए तो शिवजी की मूर्तियां ओरंग जेब ने मंदिरों समय सारी ही द्वस्त कर दी हैं फिर भी शिवजी ने ओरंग जेब पर कोई कहर नहीं ढाया इसलिए हम सभी को किसी ऐसे महान पुरुष से मिलना चाहिए जो शक्तियों का मालिक हो या फिर हमें कोई सलाम मश्वरा दे सके सारे पंडित जब उससे सहमत हो गई तब उसने बताया कि गुरु नानक देव जी एक ऐसे महापुरिश हुए हैं जो किसी हाकम बाश्या या जालिम से नहीं डरते थे उनकी गद्धी अभी भी चलती है उनकी गद्धी पर विराजमान गुरुओं में जुलम से टक्कर लेने की पूरी समर्था है छटे गुरु शिरिगुरु हर्गोबिन साहिब जी ने एक छोटी सी फोच के साथ इन जालिम मुसल्मान हाकिमों को सबक सिखाया था आज कल गुरु नानक देमची की गद्धी पर नोवी गुरु तेक बहादुर जी विराजमन है तब कृपाराम ने कहा मुझे पूरा भरोसा है गुरु जी हमारी फर्याद अवश्य सुनेंगे और अपनी शक्ती और भक्ती के साथ ओरंग जेब को जुलम करने से रोक सारे ब्राह्मनों ने तब कृपाराम की बात मान ली और इस तरह वे सारे कश्मीरी पंडित अनन्दपूर साहिब गुरु जी के दरबार में हाजिर हुए पंडितों ने हाजिर होकर विंती की महराज ताकत के नशे में चूर जालिम ओरंग जेब हमें मुसल्मान बनाना चाता है आप गुरु जी हमारी उसके जुलम से रक्षा करे हमारे हिंदू धरम के चिन तिलक और जंजु को अब खत्रा है औरंग जेब हमें मुसल्मान बना कर सारे हिंदूस्तान को ही मुसलिम बना देना चाता है आप ही हिंदूस्तान के हिंदूों को मुसल्मान बनने से रोक सकते हूँ हम अपने सूबे से छे महीने की मोहलत लेकर आई हैं इन छे महीनों के बाद यह हमें मुसल्मान बनना पड़ेगा यह हमारा कतल किया जाएगा पंडितों की यह दुखबरी कहानी सुनकर गुरु तेक बाहदुर जी खामोश रोकर कुछ सोचने लगे गुरु जी गहरी सोच में डूबे ही हुए थे कि उनके साइबजादे गोबिंदराई जी उधर ही बैठे थे अपने पिता को गहरी सोच में देखकर कहने लगे पिता जी आप क्या सोच रहे हैं और ये लोग कोन हैं गुरु जी बोले बेटा ये कश्मीर के दुखी पंडित है और अंगजेब एक बड़ा जालिम बाश्या है जो इनको जबरदस्ती मुसल्मान बना देना चाहता है इनकी रक्षा के लिए किसी महापुरिश की कुर्बाने की जरूरत है अगर ये लोग मुसलिम धर्म नहीं अपनाएंगे तो इनका कतल कर दिया जाएगा अपने पिता के मुक से ये बात सुनकर साहिब जादे ने कहा पिता जी आपके मुकाबले और कौन बड़ा महापुरिश है जो इनकी रक्षा कर सके आप जी किसी भी तराएंगे साहिता करे अपने दिलेर पुतर की ये बाते सुनकर गुरु जी ने पंडितों को कहा जाकर अपने सूबे के हाकिमों से कह दो अगर ओरंग जेब अनन्दपुर्वासी हमारे गुरु तेक भाधुर जी को मुसल्मान बना देगा तो वो भी मुसल्मान बन जाएंगी गुरु तेक भाधुर जी के वचन सुनकर पंडित खुशी-खुशी अपने घरों को लोट गई उन पंडितों ने ओरंग जेब को इतिला कर दी कि गुरु तेक भाधुर जी हमारे गुरु है अगर तुम उन्हें मुसल्मान बना लो तो हम भी सारे मुसल्मान बनने को तैयार हैं ओरंग जेब ने तब सोचा कि एक व्यक्ति को अपने धरम मेलाने से अगर सभी हिंदू मुसल्मान बनने को तैयार है तो हमें और क्या चाहिए? इसलिए गुरु तेग भादुर जी को हर हालत में इसलाम में लाना जरूरी है पंडितों के जाने के बाद गुरु जी ने औरंग जिप के पास दिली जाने की तैयारी कर ली उन्होंने अपने साथ छे सिख लिए गुरु गद्धी उन्होंने अपने पुत्र गोविंद राय को सूप देने के लिए कहा इतिहास में दर्ज है तब बड़ी गिंती में सिख वहां पहुँच गई उन्होंने भी गुरु जी के साथ चलने की आग्या मांगी पर गुरु जी ने धर्ती पर एक लकीर खीच दी इस लकीर से आगे कोई सिख नहीं आएगा उन सिखों को बलकी हिदायत भी दी कि साहिब जादे गुरु गोविंद राय का ख्याल रखी और उनकी आग्या का पालन करी विदाई के समय उन्होंने शिरी गुरु गोविंद राय जी को अपनी बाहों में कस लिया जब माता नानकी जी ने उदासी दिखाई तो आप जी ने सभी को संदेश दिया कि इस जग में कोई भी सदा नहीं रहा और नाहीं रहेगा शरीरों का रिष्टा सदा काइम नहीं रहता प्रभू का सिम्रन करो जिसने अंतसाहाई होना है जो छे सिख गुरु जी के साथ दिल्ली आए वे थे भाई दियाला जी, भाई मतिदास जी, भाई सतिदास जी भाई गुर्दत्ता जी, भाई जैता जी और भाई उदे चंद जी यतिहास में दर्ज है कि दिल्ली पहुंचने के बाद उरंग जेब ने गुरु तेक बहादुर जी को उनके तीन साथियों भाई मतिदास जी, भाई सतिदास जी भाई जैला जी समेत कैद कर लिया, भाई गुर्दत्ता जी और भाई उदे जी को गुरु जी ने दिल्ली जाते समय आगरे में ही गिरिफ्तारी देने से रोक लिया था ताकि वे वहाँ के सारी जानकारी अनन्तपूर साहिब उनके परिवार के पास पहुँचाते रहें भाई गुर्दत्ता जी और भाई उदे जी आगरा से दिल्ली पहुँचकर भाई जैता जी के पास ठहरे हुए थी भाई जैता जी पहले से ही दिल्ली पहुँच गए थी इतिहास में दर्ज है जब गुरु जी के कैद हो जाने की खबर ओरंजेब को मिली तब ओरंजेब का लिखा हुआ हुकम लेकर का जी गुरु जी के पास आया और कहा अगर आप सच्चे पीर हो तो कोई करामात करके दिखाओ अगर करामात करके नहीं दिखाओगे तो मुस्लिम धर्म अपना लो और अगर इन बातों में से कोई भी बास्विकार नहीं है तो फिर कतल हो जाने के लिए तैयार हो जाओ तीनों शर्ते सुनकर गुरु जी ने फरमाया करामात नाम कहर का है जिसे करने से रब के बंदों को शर्म आती है और दूसरी शर्त रही इसलाम कबूल करने की परमात्मा ने हमें जिस धर्म में पैदा किया है उसे छोड़ कर किसी दूसरे धर्म को अपनाना एक बहुत बड़ा गुना है हम अपने धर्म में ही जिएंगे और इसी धर्म में मरना पसंद करेंगे तीसरी शर्त जो तुमने कदल हो जाने के बारे में कही है वो हमें खुशी-खुशी परवान है यह सारा जगत तो एक मुसाफिर खाना है यहां किसी ने हमेशा नहीं रहना फिर हमें मोत का क्या डर गुरुजी के मुक्सिया से वचन सुनकर उन्हें एक छोटी सी कोठ्री में तब कैत कर दिया गया गुरुजी को भूखा प्यासा रखकर कई प्रकार की यातनाई दी गई जब इतना कुछ होने पर भी गुरुजी अडोल रहे जुके नहीं तो ओरंग जेब ने हुकम दिया कि गुरुजी के साथ पकड़े गए तीनों सिखों को उनी के सामने भ्यानक सजाएं देकर कतल कर दिया जाए ताकि अपने साथियों की दर्दनाक मोत देखकर वे आप ही डर के हमारी बात मान ले सन 1675 में भाई मतिदासची को लकड़ी के बड़े टुकड़े में बांध कर आरा रखकर दो फढ़ कर दिये गए पर मतिदासची ने उफ तक न की आखरी सांस तक वे पाठ करते रहे दूसरे दिन भाई दियाला जी को पानी की उबलती देख में बिठा कर शहीद कर दिया गया तीसरे दिन भाई सतिदासची को रुई में लपेट कर आग लगा दी गई भाई मतिदास भाई सतिदास और भाई द्याला जी की दर्दनाग शहीदी को देखकर गुरु जी अडोल रहे उन्हें कोई परभावना पड़ा गुरु जी को शांत और अडोल अवस्था में देखकर बाश्या ने एक और हुकम जारी किया कि गुरु तेख बहादुर जी को तलवार से कतल कर दिया जाए और कतल करने से पहले एक दिन समय निर्धारित करके सारे शहर में धिंडोरा पिटवा कर लोगों को सूचित कर दिया गया कि हिंदू के पीर को चांदी चोंग कोथवाली से बाहर कतल कर दिया जाएगा काजी ने बाशा का हुकम गुरु जी को सुनाया और उन्हें मुसल्मान बनने के लिए फिर से जोड डाला पर गुरु जी ने कठोर शब्दों में कहा कि हम प्रभू से मिले हुए अपने धर्म को छोड़कर बाशा का धर्म अपनाने के लिए किसी भी कीमत पर तैयार नहीं है हम अपने धर्म की खातिर कतल होने के लिए तैयार हैं कहते हैं कि अगले दिन यानि 24 नवंबर 1675 के दिन कोत वाली से बाहर गुरु जी की इच्छा नूसार उन्हें पहले शनान करवाया गया उसके बाद गुरु जी ने चोंकडा मारकर जलात को कहा कि पाठ का भोग पढ़ने के बाद जब हम सिर जुका कर प्रभु को नमस्कार करेंगे तो तुम अपना वार कर देना इतिहास में दर्ज है कि पाठ का भोग पढ़ने के बाद जब गुरुजी ने शीश चुकाया जलाज जलाल दिन ने तलवार के एक चोर दारवार से गुरुजी का शीश धर से अलग कर दिया हजारों लोगों की भीड ने जब ये नजारा देखा तो चारों तरफ हाहा कार मच गई तभी बड़ा भ्यानक तुफान आया काली अंधेरी चल पड़ी सूरच को भी तुफान ने अपनी लपेट में ले लिया और चारों तरफ दिन में ही अंधेरा चा गया मुगल पुलिस ने हर तरफ सक्त पहरा लगा दिया ताकि कोई गुरु तेक बहादुर जी का शीश और धर उठा कर ना ले जा सके लोगों में मुगलों ने इतनी देशत भर दी थी कि कोई भी सिक गुरु का शीश या धर उठाने के लिए आगे बढ़ने की हिम्मत ना कर सका गुरु घर का कोई सेवक भी ऐसी हिम्मत ना जुटा सका गुरु जी के खास सेवक भाई उदेचन भाई जैता जी और भाई गुर्दता जी उस समय लोगों की भीड में शामिल थे वो भी गुरु जी की शहादत अपनी आँखों से देख रहे थे गुरु जी का शीश और धर धरती पर पड़ा था पुलिस का हर तरफ सक्त पहरा था पर भाई जैता जी ने तुफान आने पर अंधेरा होता देखा और उसने भाई उदेचन को इशारा किया भाई उदेचन एक चादर लेकर उसके पीछे हो लिया लोगों की भीर से दूर जाकर उन्होंने शीश को चादर में लपेट लिया और दोनों बच बचाकर अनंतपुर साहिब भाग गई उसी समय गुरु घर का सेवक लखी शावन जारा जो मुगल फोज का शाही ठेकेदार था किले में समान रखकर अपनी खाली बैल गाड़ी को लेकर अपने घर को जा रहा था तो उसने जब गुरु जी के धड़ को जमीन पर पड़े देखा तो उसने अपने पुत्र और अपने भाई की साहिता से धड़ को अपने बैल गाड़ी में रख लिया उसने अपने घर को ही आग लगाकर गुरु जी के धड़ का संसकार कर दिया ताकि मुकल फोज को शक न हो सके उसे स्थान पर आजकल गुर्द्वारा रकाब गांच बना हुआ है इतिहास में दर्ज है, भाई जैता जी ने गुरु तेग भादुर जी का पावन शीश अनंदपूर साहिप में पोँचा कर साहिब जादे गोबिंद राय की जोली में डाल दिया साहिब जादा गोबिंदराई भाई जैता जी की भाधुरी देखकर बहुत खुश हुए उन्होंने भाई जैते को वर दिया रंग रेटा गुरु का पिटा फिर उन्होंने मर्यादा नोसार चंदन की चिता तैयार की और बड़े सतकार सहित गुरु तेक भाधुर जी के संसकार किया गया वेस्थान आनंदपुर साहिब में गुरु द्वारा शीषगंज के नाम से परसिध है और जहां गुरु तेक भाधुर जी की शहादत हुई वेस्थान भी दिल्ली में गुरु द्वारा शीषगंज के नाम से परसिध है वाहे गुरु कृपा करे और हम अपने गुरु के प्रती एक सची शक घांजली है वाहिगुरुजी का खालसा वाहिगुरुजी की फते